अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आप हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाइए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Hyundai i20 के बारे में, जो कि इंडिया में लॉन्च हो चुकी है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसके फ़ीचर्स के बारे में बात करेंगे, इसके वेरिएंट्स के बारे में बात करेंगे कि इसमें आपको कितने वेरिएंट्स मिलते हैं और हर एक वेरिएंट्स को मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए, आपको समझ आ जाएगा कि कौन सा वेरिएंट बेस्ट है। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि best value for money variant कौन सा है आपके पर्पस के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस i20 में आपको चार वेरिएंट मिलते हैं। सब सब सबसे पहले बेस जो कि मैग्ना है, फिर उसके बाद सेकंड बेस आपको स्पोर्ट्स मिल जाता है, सेकंड टॉप आपको मिल जाता है एस्टा, फिर टॉप मिल जाता है एस्टा ऑप्शनल। तो ये हमारे चार वेरिएंट्स मिल जाते हैं इस i20 में। तो चलिए देखते हैं कि इसमें क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। और सबसे पहले हम स्टैंडर्ड फीचर्स के बारे में बात करेंगे जो कि हर एक वेरिएंट में आपको मिलना ही मिलना है। तो चलिए देखते हैं स्टैंडर्ड फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों चलिए देखते हैं क्या क्या स्टैंडर्ड फीचर्स हमें मिलते हैं सभी वेरिएंट्स में। तो सबसे पहला फीचर हमें मिल जाता है डुअल एयरबैग, जो कि ड्राइवर एंड को ड्राइवर में हमें देखने को मिलता है। फिर उसके बाद हमें ABS मिल जाता है इसमें। ABS के बाद हमें EBD देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा बात है। और उसके बाद हमें लास्ट फीचर मिलता है सेफ्टी में, वो है सीट बेल्ट रिटेंशनल, जो कि ड्राइवर एंड पैसेंजर में मिल जाता है। तो ये हमारे कुछ सेफ्टी फीचर्स हो गए जो कि स्टैंडर्ड में आते हैं। तो गाइज ये हो गए हमारे कुछ सेफ्टी फीचर्स। अब बात करते हैं हमारे फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहला फीचर्स हमें इस वेरिएंट में देखने को मिलता है, सभी वेरिएंट में standard feature rear parking sensor, फिर ब्लैक गार्निश फॉग लैम्प आपको देखने को मिल जाता है सभी वेरिएंट से ही। और फिर उसके बाद हमें डे नाइट IRVM मिल जाता है देखने को। फिर आपको स्मार्ट पैडल मिल जाते हैं, उसके साथ कीलेस एंट्री आपको देखने को मिल जाता है। फिर आपको बॉडी कलर ORVM मिल जाता है। फिर मेटल फिनिश डोर हैंडल मिल जाएंगे। सन ग्लास होल्डर आपको साथ साथ देखने को मिल जाता है। और उसके साथ टैगोमीटर विद ट्रिप मीटर आपको देखने को मिल जाते हैं बेस वेरिएंट से ही। और म्यूज़िक सिस्टम आपको बेस वेरिएंट से ही मिलेंगे विथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल भी आपको बेस वेरिएंट से ही स्टार्ट हो जाता है। और रियर एसी वेंट। और सबसे बेस्ट फीचर ये है इस वेरिएंट में कि आपको कूल ग्लव बॉक्स मिल जाता है बेस वेरिएंट से ही। और tilt and telescopic steering control आपको देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों ये हो गए हमारे स्टैंडर्ड फीचर्स। अब हम बात करते हैं हमारे बेस वेरिएंट मैग्ना के बारे में, उसके प्राइस के बारे में बात करते हैं कि क्या उसकी प्राइस है एक्स शोरूम के हिसाब से। तो चलिए प्राइस के बारे में बात करते हैं और उसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे। स्टैंडर्ड फीचर्स के अलावे क्या मिलते हैं हमें उसके साथ।
तो गाइज़ अगर प्राइसिंग की बात करें तो 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मैनुअल ट्रांसमिशन में कॉस्ट है 6.8 लाख और 1.5 लीटर डीजल इंजन मैनुअल ट्रांसमिशन में कॉस्ट है 8.2 लाख, जो कि एक्स शोरूम न्यू दिल्ली के हिसाब से। इस वेरिएंट में आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन नहीं मिलता है, मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिलता है। तो दोस्तों ये हो गए हमारे प्राइसिंग बेस वेरिएंट के। और अब हम बात करते हैं फीचर्स के बारे में जो स्टैंडर्ड फीचर्स के अलावा इस वेरिएंट में हमें देखने को मिलते हैं। तो चलिए देखते हैं वो कौन-कौन से फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला फीचर हमें मिल जाता है वो है हेलोजन हेडलैम्प। फिर उसके बाद हमें मिल जाता है फोल्डेबल की, फिर LED D R Ls in fog lamp, headlamp में नहीं मिलता दोस्तों। और 15 इंच का स्टील रिम्स मिल जाता है, एलॉय नहीं मिलेगा आपको। और आगे में हमें आर्मरेस्ट मिल जाता है देखने को, और उसके साथ म्यूज़िक सिस्टम मिल जाता है जो कि एफएम और एएम और एम पी फोर, एम पी थ्री ये सब सपोर्ट करता है। तो गाइज़ यही थे हमारे कुछ फीचर्स मैगना के। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट वेरिएंट की तरफ, वो है स्पोर्ट्स, जो कि मिड वेरिएंट है। तो उसके बारे में देखते हैं, वीडियो में बने रहिए। तो गाइज़ अगर प्राइसिंग की बात करें आई ट्वेंटी स्पोर्ट्स वेरिएंट की, तो 1.2 लीटर पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन की कॉस्ट है 7.6 लाख, जो कि 80,000 ज़्यादा है बेस वेरिएंट से। फिर 1.2 लीटर पेट्रोल सीवीटी ऑटोमेटिक की बात करें तो उसकी कॉस्ट है 8.6 लाख और 1.0 लीटर पेट्रोल टर्बो चार्ज आईएमटी की कॉस्ट है 8.8 लाख और 1.5 लीटर डीजल इंजन मैनुअल ट्रांसमिशन की कॉस्ट है 9 लाख, जो कि 80,000 ज़्यादा है बेस वेरिएंट से। तो यही हो गए हमारे कुछ प्राइस जो कि आई ट्वेंटी स्पोर्ट्स में हमें देखने को मिलते हैं। और इसी वेरिएंट से हमें दो ऑप्शन मिल जाते हैं, वो है 1.2 लीटर पेट्रोल सीवीटी ऑटोमेटिक का हमें मिल जाता है और 1.0 लीटर पेट्रोल टर्बो चार्ज आईएमटी भी हमें इसी वेरिएंट से मिल जाते हैं। तो ये हो गए हमारे कुछ प्राइजेस। अब बात करते हैं हमारे फीचर्स के बारे में, तो वीडियो में बने रहिए। तो गाइस सबसे पहला फीचर हमें मिल जाता है टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, फिर रियर पार्किंग कैमरा मिल जाता है हमें, फिर उसके बाद हमें मिल जाता है इमरजेंसी स्टॉप सिग्नल, जो कि एक सेफ्टी फीचर भी हम कह सकते हैं। फिर हमें टर्निंग इंडिकेटर मिल जाता है ओ आर वी एम पे। उसके बाद हमें मिल जाते हैं 16 इंच के स्टील व्हील, अभी तक 15 इंच मिला करते थे। शार्क एंटीना मिल जाता है with chrome garnish finish backlight में हमें देखने को मिलेंगे। उसके बाद हमें मिल जाता है लेदर सीट, अभी तक सिंपल मिला करते थे फैब्रिक के। उसके बाद रियर पार्सल ट्रे जो कि यूज़फुल होता है बूट स्पेस में। उसके बाद हमें मिल जाता है मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले, अभी तक सिंपल मिला करते हैं। फिर हाइट एडजस्टेबल सीट मिल जाता है।
और लास्ट फीचर हमारा है वो है एट इंच का infotainment system with Apple Auto CarPlay. तो यही थे हमारे कुछ फीचर्स। तो गाइज़ ये तो हो गया हमारा स्पोर्ट्स वेरिएंट का फीचर्स और उसके प्राइस। अब हम बात करते हैं हमारे सेकंड टॉप वेरिएंट एस्टा के बारे में, उसके फीचर्स और उसके प्राइस के बारे में बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहले प्राइस के बारे में कि क्या प्राइस हमें मिल जाती है। तो 1.2 लीटर पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन की कॉस्ट है 8.7 लाख, जो कि 1.1 लाख ज़्यादा है मिड वेरिएंट से। फिर आपको 1.2 लीटर पेट्रोल सीवीटी ऑटोमेटिक की कॉस्ट है 9.7 लाख, जो कि 1.1 लाख ज़्यादा है मिड वेरिएंट से। फिर 1.0 लीटर पेट्रोल टर्बोचार्ज आईएमटी की कॉस्ट है 9.99 लाख, जो कि 1.1 लाख ज़्यादा है मिड वेरिएंट से। फिर इसमें आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है, न्यू ऑप्शन मिलता है 1.0 लीटर पेट्रोल डीसीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की कॉस्ट है 10.67 लाख। यही वेरिएंट आपको इसमें एक्स्ट्रा मिल जाता है, ये इसी वेरिएंट से स्टार्ट होता है हमें मिलना। तो ये हो गए हमारे कुछ प्राइस एक्स शोरूम न्यू दिल्ली के हिसाब से। अब बात करते हैं फीचर्स के बारे में। तो फीचर्स में हमें सबसे पहले मिलता है इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल, फिर हील असिस्ट मिल जाता है, उसके बाद हमें मिल जाएगा ब्लू लिंक ऐप कनेक्टिविटी, इससे आप अपने कार को देख सकते हैं। कीलेस एंट्री मिल जाएगा और आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाएंगे। अभी तक आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को नहीं मिलते थे। LED DRLs in headlamp मिलेंगे, पहले आपको फॉग लैम्प में मिला करते थे। 16 इंच का डायमंड कट एलॉय मिलेगा, आपको अभी तक एलॉय नहीं मिलता थे। और leather wrap gear knob with steering के साथ, और ये आर्मरेस्ट हमें मिल जाएगा, स्लाइडिंग आर्मरेस्ट अभी तक सिंपल मिला करते थे। और 10.24 इंच का एप्पल ऑटो कारप्ले के साथ इंफोटेनमेंट सिस्टम अभी तक 8 इंच का मिला करता था। और विथ बोस के प्रीमियम स्पीकर और 4 सब वूफर्स के साथ हमें ये देखने को मिल जाएगा। और इंजन स्टार्ट स्टॉप भी आपको इस वेरिएंट से देखने को मिल जाएंगे। फिर आपको एयर प्योरीफायर देखने को मिल जाता है इसी वेरिएंट से, जो कि बस सीवीटी में काम आएगा। और वायरलेस चार्जिंग हमें इस वेरिएंट से देखने को मिलेंगे। और फिर आपको auto up and down mirror मिल जाएगा विद ड्राइवर ओनली। और आपको ये हो गए हमारे सभी फीचर्स। अब बात करते हैं टॉप वेरिएंट के बारे में, एस्टा ऑप्शनल, उसके प्राइस के बारे में देखेंगे और उसके फीचर्स के बारे में। तो चलिए देखते हैं प्राइस और फीचर्स एस्टा ऑप्शनल के, जो कि टॉप मॉडल है। तो अगर प्राइसिंग की बात करें एस्टा टॉप मॉडल की, एस्टा ऑप्शनल की, तो 1.2 लीटर पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन की कॉस्ट है 9.2 लाख, जो कि 50,000 ज़्यादा है सेकेंड टॉप वेरिएंट से। और 1.0 लीटर पेट्रोल टर्बोचार्ज डीसीटी ऑटोमेटिक की कॉस्ट है 11.18 लाख, जो कि 51,000 ज़्यादा है सेकेंड टॉप वेरिएंट से। और last 1.5 litre diesel engine manual transmission की कॉस्ट है 10.6 लाख, जो कि 1.6 लाख ज़्यादा है सेकेंड टॉप वेरिएंट से। हालांकि आपको सेकेंड टॉप वेरिएंट में डीजल ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। ये जो प्राइस है आपको 1.6 लाख, ये आपको स्पोर्ट्स वेरिएंट से 1.6 लाख ज़्यादा मिलता है, क्योंकि आपको एस्टा में डीजल का ऑप्शन नहीं मिलता देखने को, बस स्पोर्ट्स में मिलता है और बेस में मिलता है और सीधा फिर टॉप में। एस्टा अगर आप लेना चाहते हैं तो आप डीजल में नहीं ले सकते हैं। तो गाइज़ ये तो हो गए हमारे सभी प्राइस एस्टा ऑप्शनल के। अब हम बात करते हैं फ़ीचर्स के बारे में कि इस वेरिएंट में हमें क्या क्या फ़ीचर्स देखने को मिलते हैं। तो चलिए देखते हैं हमें क्या क्या फ़ीचर्स देखने को मिलेंगे। तो गाइस सबसे पहला फीचर हमें देखने को मिल जाता है वो है साइड एंड कर्टन एयरबैग, जो कि टोटल सिक्स एयरबैग हमें देखने को मिलेंगे। और फिर हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट देखने को मिल जाता है। फिर हमें मिल जाते हैं रियर आर्मरेस्ट, अभी तक आपको बस फ्रंट में मिला करते थे। फिर आपको रियर हेडरेस्ट भी मिल जाएंगे विथ एडजस्टेबल, आप एडजस्ट भी कर सकते हैं इसे। फिर आपको सनरूफ भी इस वेरिएंट से देखने को मिल जाता है। फिर लास्ट हमारा क्रूज़ कंट्रोल देखने को मिल जाता है। तो यही कुछ फीचर्स थे जो हमें एस्टा से ज़्यादा मिलते हैं, एस्टा में जो मिलते थे उससे कुछ ज़्यादा। तो अब बात कर लें Value For Money Variant के बारे में। तो Value For Money Variant है स्पोर्ट्स वेरिएंट। उन लोगों के लिए जो सिंपल यूज़ के लिए लेना चाहते हैं, वो नाइट ट्रैवल कम करते हैं। मेन बात वो नाइट ट्रैवल कम करते हैं, उनके लिए value for money variant sports होगा। पर हाँ, वो लोग जो नाइट ट्रैवल ज़्यादा करते हैं उनके लिए स्पोर्ट्स वेरिएंट ठीक नहीं है, क्योंकि उस वेरिएंट में आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाता है जो कि नाइट में आपको प्रॉब्लम कर सकता है। तो आप नाइट ट्रैवल हैं तो आपको लेना पड़ेगा एस्टा। और अगर आप नाइट ट्रैवल हैं और चाहते हैं कि मुझे डीजल वेरिएंट चाहिए तो आपको एस्टा ऑप्शनल लेना पड़ेगा, क्योंकि एस्टा में आपको डीजल वेरिएंट नहीं देखने को मिलते हैं और एस्टा ऑप्शनल में आपको डीजल वेरिएंट देखने को मिलते हैं। और आप सनरूफ भी चाहते हैं तो आपको एस्टा ऑप्शनल लेना पड़ेगा। तो यही था हमारा वीडियो, मैंने आपको बता दिया best value for money variant कौन सा है। तो आप अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आप हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाइए। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं किसी एक और से नए वीडियो में। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिखिए Vishal underscore two six zero seven five. तो मिलते हैं किसी एक और से नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही।